हे गाइस, चैनल सब्सक्राइब करने के बाद घंटा दबाएं ताकि आपको नई वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को।
सो गाइस, क्या आप लेना चाहते हैं पूरे पचास हजार रुपये का लोन केवल दो मिनट के अंदर अपने बैंक अकाउंट के अंदर? अगर हाँ तो वीडियो स्किप बिल्कुल मत करना। अगर आपके घर में कोई मेडिकल इमरजेंसी आ गई है, शादी के लिए पैसे की जरूरत है, स्कूल फीस कॉलेज फीस देनी है, किसी का उधार देना है, लेना चाहते हैं लोन, समझ नहीं आ रहा कहाँ पर लोन अप्लाई करें, तो गाइस ये वीडियो पूरा देख लेना, क्योंकि आपका भाई आपको यहाँ पर Live Proof के साथ लोन अप्लाई करके दिखाने वाला है, स्टेप बाय स्टेप कंप्लीट आपको प्रोसेस बताने वाला है। अगर आपने वीडियो स्किप कर दिया आपकी समझ में नहीं आ पाएगा किस तरीके से आपने यहाँ पर लोन के लिए अप्लाई करना है। केवल दो मिनट के अंदर आपको यहाँ पर लोन मिलेगा, बहुत ही कम इंटरेस्ट पर आपको यहाँ पर ये लोन मिलने वाला है। लोन लेने के लिए आपको यहाँ पर क्या करना होगा सब कुछ आगे बता दूंगा इस वीडियो के अंदर। सबसे पहले आप इस वीडियो को जल्दी से लाइक कर दीजिए और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जो आपको रेड कलर का बटन दिखाई दे रहा है उसको प्रेस करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपको नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए गाइस देखते हैं कौन सी कंपनी जहां पर आप ले सकते हैं घर बैठे अपने मोबाइल फोन से पचास हज़ार रुपये तक का लोन। चलिए शुरू करते हैं। सो गाइस, एक हज़ार रुपये से लेकर पचास हज़ार रुपये तक का लोन अगर आप लेना चाहते हैं उसके लिए एक लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आपने उस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप सीधा प्ले स्टोर पर चले जाएंगे। यहाँ पर आपको एक एप्लीकेशन दिखाई देगी जिसका नाम है ओ कैश। ये instant loan कंपनी यानी अर्जेंट लोन आपको यहाँ पर मिलता है केवल आधार कार्ड और पैन कार्ड देकर। आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने प्ले स्टोर ओपन कर रखा है और एप्लीकेशन आपके सामने है। रेटिंग की बात करूँ 4.5 रेटिंग है, 1 मिलियन प्लस डाउनलोड की जा चुकी है ये वाली एप्लीकेशन। इंस्टेंटली लोन देती है इसलिए रेटिंग अच्छी है, डाउनलोड ज़्यादा हुई है ये एप्लीकेशन। अगर मैं बात करूँ इसकी डिटेल में तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कंपनी आपको बोल रही है कि भाई हम आपको तीन हज़ार रुपये से लेकर दस हज़ार रुपये तक का अर्जेंट लोन दे सकते हैं। ये लोन आपको मिल सकता है इक्यानवे दिन से लेकर तीन सौ पैंसठ दिन तक के लिए। पैंतीस परसेंट पर एनम के इंटरेस्ट पर आपको यहाँ पर लोन मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल अगर आप यहाँ पर लेते हैं पाँच हज़ार रुपये का लोन तीस परसेंट पर एनम के इंटरेस्ट पर इक्यानवे दिन के लिए, तो टोटल रिपेमेंट आपको यहाँ पर करना होगा पाँच हज़ार तीन सौ तिहत्तर रुपये। तीन सौ तिहत्तर रुपये आपके एक्स्ट्रा यहाँ पर जाने वाले। चौबीस घंटे में कभी भी आप लोन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर मैं बात करूँ एलिजिबिलिटी की तो गाइस आपकी जो उम्र है कम से कम 18 साल होनी चाहिए, आपके पास रेगुलर मंथली सोर्स इनकम आनी चाहिए। लोन लेने के जो डॉक्यूमेंट्स आपको यहाँ पर देने हैं उसमें एड्रेस प्रूफ में आधार कार्ड, आइडेंटिटी प्रूफ में पैन कार्ड देना होगा। इसके अलावा आपको यहाँ पर कोई भी डॉक्यूमेंट्स नहीं देने हैं। आपके पास एक वैलिड बैंक अकाउंट होना चाहिए ये लोन लेने के लिए। कैसे आपने एप्लीकेशन के अंदर साइनअप करना है, कैसे अप्लाई करना है वो मैं आपको आगे बता दूंगा। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है और आपने इसको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद गाइज आपने इसको ओके लेट्स गो पर क्लिक करना है। उसके बाद आपने इसको अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद गाइज इंटरफेस कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पर दिखाई देने वाला है। सबसे पहले आपको इसके अंदर लॉगिन करना होगा आपके मोबाइल नंबर से। शुरू में आपको यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर डालना है, पासवर्ड डालना है अगर आपने पहले से इसके अंदर रजिस्ट्रेशन कर रखा है। अगर आप एक नए कस्टमर तो आपने रजिस्टर पर क्लिक करना है।
आपको यहाँ पर मोबाइल नंबर डालना है, एक पासवर्ड क्रिएट करना, सेंड ओटीपी पर आपने क्लिक करना है। जो मोबाइल नंबर आप यहाँ पर दे रही है उस नंबर पर एक ओटीपी आएगी, वो ओटीपी आपको डालने के बाद यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कंप्लीट कर लेना है। जैसे रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करेंगे, रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के बाद गाइस आपको यहाँ पर एक लिमिट मिलेगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं, मुझे यहाँ पर ये बोल रहे हैं कि भाई आपको अभी हम जो है केवल तीन हज़ार रुपये का लोन दे सकते हैं। और सबसे नीचे अगर आप स्लाइड करेंगे बहुत सारे लोन हैं जो मेरे अभी यहाँ पर लॉक है, यानी तीन हज़ार रुपये का लोन लेने के बाद जब मैं उसका टाइम से रिपेमेंट करूँगा तो मेरी लोन अमाउंट इंक्रीज होती चली जाएगी। 0.79% पर डे के हिसाब से मुझे यहाँ पर ये लोन मिलेगा। चार स्टेप में ये लोन ले सकता हूँ। सबसे पहले पर्सनल इन्फॉर्मेशन कंप्लीट फिल करनी होगी, एम्प्लॉयमेंट इन्फॉर्मेशन कंप्लीट फिल करनी होगी, डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड करने होंगे, बैंक अकाउंट डिटेल मुझे यहाँ पर देनी होगी और ये लोन मुझे मिल जाएगा मेरे बैंक अकाउंट के अंदर। आपको यहाँ पर मैं Live Proof के साथ अप्लाई करके दिखाने वाला हूँ, वीडियो स्किप बिल्कुल मत करना। तो चलिए गाइस, लोन के लिए हम करते हैं अपनी एप्लीकेशन फिल। सबसे पहले आपको यहाँ पर करनी है अपनी पर्सनल इन्फॉर्मेशन कंप्लीट फिल, जिसके अंदर आपको आपका फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, आपका जेंडर, आपका date of birth, marital status, कहाँ तक आपने पढ़ाई की है, आपके बच्चे कितने हैं और आपका मोबाइल नंबर क्या है, ये डिटेल आपने बिल्कुल सही से फिल करनी है और आपने इसको सबमिट कर देना होगा। एक बात का आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, जो भी डिटेल आप यहाँ पर फिल करें, यानी जो नाम आप यहाँ पर दे, जो भी डिटेल आप यहाँ पर भरे, डेट ऑफ बर्थ जो भी आप यहाँ पर दे, वही दे जो आपके पैन कार्ड, आपके आधार कार्ड के अंदर हो। उसके बाद गाइज आपको एम्प्लॉयमेंट डिटेल में आपको यहाँ पर जो आपकी कंपनी का नाम डाल देना है, कंपनी का एड्रेस आपको यहाँ पर डाल देना है, कंपनी का लैंडलाइन नंबर आपको यहाँ पर डाल देना है, ठीक है। यानी आपको अपनी कंपनी की डिटेल यहाँ पर देनी होगी, चाहे आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो चाहे आप सैलरीड हो, जो भी है डिटेल फिल करने के बाद आपने सेव पर क्लिक करना है। उसके बाद गाइज आपको यहाँ पर बैंक अकाउंट इन्फॉर्मेशन देनी होगी, जिसके अंदर आपको आपका बैंक का आईएफएससी कोड, बैंक का नाम, ठीक है, ब्रांच कौन सी है और दो बार अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर डालना होगा और आपने इसको सेव कर देना होगा। उसके बाद गाइज आपको यहाँ पर जो है अपने डॉक्यूमेंट्स अपलोड करनी है। डॉक्यूमेंट्स में आपको यहाँ पर आधार कार्ड की front and back photo upload करनी है, पैन कार्ड की फ्रंट फोटो अपलोड करनी है, एक सेल्फी आपको यहाँ पर अपलोड करनी होगी। एक बात का ध्यान रखना है, जो भी डॉक्यूमेंट्स आप यहाँ पर अपलोड करें वो बिल्कुल क्लियर अपलोड करें। अगर आपने क्लियर डॉक्यूमेंट्स अपलोड नहीं किया तो आपका लोन यहाँ पर रिजेक्ट भी हो सकता है, ठीक है। डॉक्यूमेंट्स वगैरह अपलोड करने के बाद गाइस आपने इसको सबमिट करना है। सबमिट करने के बाद गाइस आपकी जो लोन डिटेल है आपके सामने आ जाएगी। अब मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ, अगर आप लेंगे तीन हज़ार रुपये का लोन आपको यहाँ पर कितने पैसे मिलने वाले हैं। देखिए गाइस ये जो लोन है तीन हज़ार रुपये का मुझे मिल रहा है केवल आठ दिन के लिए। तीन हज़ार रुपये का मुझे टोटल लोन मिलेगा। Zero point seventy nine per day के हिसाब से इंटरेस्ट यहाँ पर लेगा। प्रोसेसिंग फीस होगी छः सौ पैंतीस रुपये, एक सौ चौदह रुपये जी एस टी और गाइस बाईस सौ पचास रुपये मेरे बैंक अकाउंट के अंदर मुझे मिलने वाले हैं। यानी गाइज मेरे जो यहाँ पर एक्स्ट्रा पैसे जाने वाले हैं वो जाएंगे आठ दिन में साढ़े सात सौ रुपये। भाई बहुत ज़्यादा यहाँ पर इंटरेस्ट प्रोसेसिंग फीस ले रही हैं ये लोग, ठीक है। अगर आपके घर में ज़्यादा इमरजेंसी हो तभी आप इस लोन के लिए अप्लाई कीजिएगा, इमरजेंसी नहीं है तो लोन अप्लाई मत कीजिएगा। मैं आपको यहाँ पर सजेस्ट नहीं करूँगा कि आप यहाँ पर लोन अप्लाई कीजिए।
क्योंकि गाइस ये होते हैं Emergency loan जो आपको इंस्टेंट मिलते हैं आपके बैंक अकाउंट के अंदर, जो केवल इमरजेंसी में लिए जाते हैं, ठीक है। तो अगर आप लेना चाहते हैं loan apply कर सकते हैं, वो आपकी मर्जी है। मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा कि आप ये loan apply कीजिएगा। मैं आपको यहाँ पर अप्लाई करके दिखाऊंगा इस loan के लिए। तो loan लेने के लिए आपको सिंपली अप्लाई नाउ पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप अप्लाई नाउ पर क्लिक करेंगे, आपकी जो loan एप्लीकेशन है ये अंडर रिव्यू चली जाएगी। उसके बाद आपकी एप्लीकेशन रिव्यू होगी, डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई होंगे।